नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे youtube channel में। दोस्तों, क्या आप भी किसी को अपना बनाना चाहते हैं? आप अपनी मोहब्बत पाना चाहते हैं, या आप किसी के लिए तड़प रहे हैं, या आप किसी से मिलने के लिए बेचैन हैं? तो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में vashikaran का एक ऐसा उपाय बताने वाला हूं जिसे अपनाकर आप किसी भी स्त्री या अपने अपने प्यार में पागल दीवानी बना सकते हैं। दोस्तों, आप भी vashikaran उपाय करते करते थक गए हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका प्यार आपको मिल जाए, आप अपनी मोहब्बत पाने में कामयाब हो जाएं, तो दोस्तों इस उपाय को आप अवश्य ही आजमाएं। ये बहुत ही शक्तिशाली और पावरफुल उपाय है। ये लाल मिर्च का उपाय आपको आपका प्यार दिलाने का काम करेगा। दोस्तों, आपका प्यार आपके लिए तड़पने लगेगा, चाहे वह कितना भी घमंडी, कितनी भी घमंडी स्त्री हो, चाहे कितनी भी चालाक हो, वह आपके पास दौड़ी चली आएगी। दोस्तों, मेरा वादा है आप अपनी मोहब्बत पाने में कामयाब हो जाओगे, बशर्ते आप इस उपाय को बहुत ही समझदारी से ही ढंग से करिए। दोस्तों, आप चाहते हैं आपकी मोहब्बत आपके लिए तड़पने लगे, जिस प्रकार आप अप, अपने प्यार को पाने के लिए तड़प रहे हैं, आप उसके लिए बेचैन हैं, वह भी आपके लिए तड़पने लगे। तो मेरे दोस्तों, आप ये वीडियो सही देख रहे हैं। वीडियो को लाइक अवश्य कर दें और अगर आप हमारे youtube channel पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन भी दबा लें, ताकि ऐसा ही gyan आपको हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले प्राप्त हो सके। दोस्तों, अगर आप भी भगवान श्री krishna से सच्ची मोहब्बत करते हैं, आप चाहते हैं कि भगवान श्री krishna आपकी हर मनोकामना पूरी करें, तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे जय श्री krishna अवश्य लिख दें, ताकि भगवान श्री krishna की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। जिस प्रकार भगवान श्री krishna के लिए गोपियां दीवानी रहती थीं, आपका प्यार भी आपके लिए दीवाना हो जाए, वह आपके लिए पल पल तड़पने लगे। तो दोस्तों, आप ये उपाय करिएगा। आपको बताता हूँ कि ये उपाय करना कैसे है। दोस्तों, सबसे पहले आपको दो लाल मिर्च लेनी है। उस लाल मिर्च को आप अच्छे से साफ कर लें और एक मार्कर लेकर एक लाल मिर्च पर अपने प्यार का या आप जिसे अपने बस में करना चाहते हैं उसका नाम लिख दें और दूसरी लाल मिर्च पर आप अपना नाम लिख लें। दोस्तों, उसके बाद इन दोनों लाल मिर्चों को आप।
सुई में पिरो लें। दोस्तों, सुई चाहे छोटी हो या बड़ी, बस दोनों लाल मिर्चें उसके अंदर आ जाएं, यानी कि सुई उसके अंदर घुस जाए। दोस्तों, इसके बाद इन दोनों लाल मिर्चों को आप एक शहद की डिब्बी में बंद कर कर रख दें। दोस्तों, वैसे तो लाल मिर्च तीखी होती है, लेकिन जैसे ही तीखा और मीठा दोनों मिलेंगे, लाल मिर्च पर मीठे का जैसे ही असर होगा वैसे ही आपके प्यार का असर उस पर होने लगेगा जिसे आप अपने प्यार में दीवाना या दीवानी बनाना चाहते हैं। दोस्तों, आप देखते रह जाएंगे कि ये क्या हुआ। जैसे ही वो लाल मिर्च उस शहद में घुल जाएगी, वैसे ही आपका प्यार आपके पास दौड़ा चला आएगा। वह आपको छोड़कर कहीं नहीं जाएगा, आपके प्यार में पागल दीवाना होने लगेगा। दोस्तों, आपसे मिलने के लिए तड़पने लग जाएगा, आपके बिना रह नहीं पाएगा। दोस्तों, उसके बाद जब वो आपको मिल जाए, आपका प्यार आपके पास आ जाए, तो इस शहद और लाल मिर्च को आप दोनों लोग किसी में, सब्जी में या कहीं भी मिलाकर खाने में ले सकते हैं। दोस्तों, खाने के बाद आपका प्यार सदैव आपके पास रहेगा। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राधे राधे।